Cuties, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं ये Decoration आइटम। तो इसको आप कहीं पे भी Decoration में यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो new year आने वाला है, आप new year पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए हमने जो है ए फोर शीट को इस तरीके से हाफ में फोल्ड कर लिया है। बेसिकली हमें इसको जो है जिगजैग वे में फोल्ड करना है, तो हमें इसे बहुत ही आसानी तरीके से जिगजैग वे में फोल्ड करना है। तो आप मेथड देख सकते हैं हम किस तरह इसे फोल्ड कर रहे हैं। हाफ को इस तरह से फोल्ड कर लिया है, दूसरी साइड में भी सेम पैटर्न से इसको फोल्ड कर लेंगे। अब देखिए दूसरी साइड में भी हमने इसको इसी तरीके से फोल्ड कर लिया है। तो हमारी ये जो स्ट्रिप निकल के आई है इसको हाफ में इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारी लाइनें जो है वो जिगजैग वे में आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, सिंपली जो अपनी लाइनें आपको दिखाई दे रही हैं इस paper को फोल्ड करके जिगजैग वे में फोल्ड कर लीजिए। तो देखिए कितनी आसानी से और कितनी जल्दी जल्दी हमारे जो है वो जिगजैग वे में फोल्ड हो गया। अब जो हमने ये स्ट्रिप ली है, हमें इस स्ट्रिप के ऊपर जो है ऊपर कर्व बनाना है, क्योंकि हमें इसका जो हिस्सा है ऊपर वाला वो कर्व में कट करना है। सेम वो नीचे वाले पार्ट को भी हमें जो है वो कर्व में कट करना है। आप कोई और भी शेप ले सकते हैं। और हमें क्या करना है, सिंपली कटिंग करनी है। तो कटिंग करने से पहले हम थोड़ा सा ड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि आप ड्रॉ करके अगर कट करेंगे तो आप ईजिली इसको कट कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट भी कट करना चाहते हैं तो कट कर सकते हैं, बट मेरे साथ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुई कि जो मेरी सीजर है उसकी जो धार है वो थोड़ी अच्छी नहीं थी, तो इसलिए फिनिशिंग नहीं आई है। बट आप अगर अच्छी सीजर से इसको कट करते हैं तो बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ ये कट होगा। तो यहाँ देखिए हमारा डिज़ाइन बन चुका है। अब हमें क्या करना है, इसको हाफ लेके इस तरीके से बीच से पार्ट को कट कर लेना है। कट करने के बाद आपको दोनों साइड में इसको हाफ हाफ मोड़ देना है, क्योंकि हमें इसको एंजल शेप में बनाना है। तो ये देखिए अब हमें क्या करना है, इसको बेसिकली पेस्ट कर देना है ताकि ये दोनों तरफ से चिपक जाए और जो इसके विंग्स और पर हैं वो अच्छे से खुल के आ जाए। तो देखिए दोनों तरफ ग्लू लगा के हमने इसको अच्छे से पेस्ट कर लिया है। देखिए कितने अच्छे से देखिए हमारा लुक आया है। और बीच वाले पार्ट को भी थोड़ा पेस्ट कर दीजिएगा, नहीं तो बार बार ओपन हो जाएगा। तो देखिए अच्छे से पेस्ट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, देखिए ऊपर वाले पार्ट को हमें देखना है कितने सेंटीमीटर का है। सेम इतनी ही सेंटीमीटर की जो हमें स्ट्रिप जो है वो दो स्ट्रिप कट करनी है। यहाँ पे डेढ़ से थोड़ा सा फालतू मेरी स्ट्रिप थी तो मैंने डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर की दो स्ट्रिप जो है यहाँ पे वो कट कर ली। अब देखिए एक स्ट्रिप को हाफ में थोड़ा सा कट कर लिया है और इस तरह से दोनों को ज्वाइंट करके कर्व कर लिया है। और दूसरी वाली स्ट्रिप को देखिए हमें इस तरीके से फोल्ड करके पहले छोटा सर्किल, फिर बड़ा सर्किल, फिर उससे बड़ा, तीन सर्किल को इस तरह से ज्वाइंट करके हमने जो है इसको ऊपर वाले पार्ट में जो एंजल का पार्ट है यानी फेस हमें इसको बनाना था तो हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। और जो छोटी वाली स्ट्रिप थी उसको हमें देखिए पहले दोनों इक्वल करके कर्व कट कर लिया, फिर यहाँ पे साइड में हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो ये देखिए ये हमारी जो एंजल है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैंने दूसरी भी एक एंजल बनाई थी, उसकी कटिंग थोड़ी मैंने डिफरेंट की थी, तो आप देख सकते हैं दोनों की कटिंग में अंतर है। आप चाहें तो कोई भी कटिंग इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी paper Angel जो है बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो आपको ये कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इनको किसी भी Decoration के टाइम में यूज़ कर सकते हैं। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो में मैं new year से रिलेटेड बहुत ही सुंदर ईजी paper craft लेके आने वाली हूँ। जो लोग नए हैं वो चैनल को subscribe कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।